नमस्कार दोस्तों।
बच्चे को सर्दी खांसी होना एक आम बात है। हर बच्चे को कभी ना कभी सर्दी खांसी होती ही है। इसलिए बच्चों के सर्दी खांसी के बारे में कुछ छोटे छोटे बातें हैं जिनके बारे में हमें जानकारी होनी चाहिए। जैसे कि आज मैं बताऊँगी कि जब बच्चे को सर्दी जुकाम होती है तब बच्चे को क्या क्या खिलाना है, क्या नहीं खिलाना है, कौन सी तेल से मालिश करनी है, नहलाना है या नहीं, बच्चे को सुलाते टाइम किन किन बातों का ध्यान रखनी है और साथ ही कुछ घरवा नुस्खे भी रहेगा। और आखिर में बताऊँगी कि बच्चों में कौन सी लक्षण दिखे तो देर किए बिना डॉक्टर के पास जाना है। लेकिन
अगर आप यह वीडियो देखना चाहती हो तो इस वीडियो के नीचे देखिए इस तरीके का एक लाइक बटन दिया गया है, उस पर प्रेस कर दीजिए। आपने लाइक बटन पर प्रेस की इसलिए आपको बहुत सारे धन्यवाद। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों,
पहले बताती हूँ अगर बच्चे को सर्दी जुकाम हो तो क्या-क्या खिला सकते हो। इस समय बच्चे को खाने में ऐसा चीजें देना चाहिए जो बच्चे का शरीर को गर्म करे। जैसे सुबह नींद से उठते ही एक चम्मच शहद में दो तुलसी का पत्ता डालकर खिलाए। इसके अलावा सर्दी होने से बच्चे को उबला हुआ अंडा खिलाइए, ये शरीर को गर्म करती है। शाम के टाइम में बच्चे को गरम-गरम सूप पीने दे। अगर चिकन सूप हो तो बहुत अच्छा है। दोपहर को खाने के बाद बच्चे को एक टुकड़ा गुड़ खाने दे। इससे बच्चे का सीने में अगर जमा हुआ कफ रहे तो वो पिघल कर बाहर आएगा। इसके अलावा गुड़ में एंटीऑक्सीडेंट और आयरन भरपूर मात्रा में रहती है, जो बच्चे का विकास में बहुत मदद करती है। इसके अलावा बच्चे का खाना बनाते समय अदरक, लहसुन और काली मिर्च का उपयोग करें, इससे शरीर को गर्मी मिलती है। अगर सर्दी खांसी हो तो बच्चे को गर्म पानी पिलाएं। बार-बार गर्म पानी पिलाकर देखो, आधा सर्दी उसी से ही ठीक हो जाएगा। और ब्रेस्ट मिल्क पीने वाले बच्चे को सर्दी खांसी के समय जितना ज्यादा हो सके ब्रेस्ट मिल्क पिलाएं। ब्रेस्ट मिल्क बच्चे के सेहत के साथ-साथ बीमारियों से लड़ने की ताकत भी देगी। अब बता दूं सर्दी खांसी होने पे बच्चे को क्या-क्या नहीं खिलाना है। दोस्तों, सर्दी जुकाम होने पे बच्चे को केला, दही और किसी भी तरह का फ्रिज का खाना नहीं खिलाना है। अगर बच्चे को खांसी हो तो डीप फ्राई या ऑयली खाना मत खिलाना, इससे खांसी और बढ़ जाएगा। अगला सवाल है, सर्दी जुकाम में बच्चे को नहलाना है या नहीं? नहीं, सर्दी जुकाम में अगर बच्चे को नहलाओगे तो सर्दी और बढ़ जाएगा। बच्चे को स्पॉन्ज बाथ दो, गर्म पानी में एक टॉवेल भिगो के अच्छे से निचोड़ लो, फिर उस गीली टॉवेल से बच्चे को अच्छे से पोंछ कर पुराना कपड़ा बदलकर नया साफ सुथरा कपड़ा पहनाए। सर्दी खांसी के समय बच्चे का मालिश कौन सी तेल से करें? दोस्तों, जब बच्चे को सर्दी हो तब दिन में दो बार मालिश जरूर करना और मालिश के लिए राई का तेल या ऑलिव ऑयल इस्तेमाल करें। ये दोनों तेल बच्चे का शरीर को गर्मी प्रदान करेगा।
अब बात करते हैं बच्चे को सुलाने से पहले क्या-क्या करना है। पहले तो बच्चे का छाती, पीठ, पैर, खास तौर पे पैरों के नीचे विक्स बेबी रब लगाकर अच्छे से मालिश करें। फिर फुल स्लीव्स कपड़ा, पैंट और सॉक्स बच्चे को पहनाएं। बच्चे का सर के नीचे पिलो जरूर दे। ज्यादातर रात को बच्चे का नाक में सर्दी जमकर बच्चा सांस नहीं ले पाता है, इसलिए सोते समय बच्चे का नाक में दो बूंद नेसोक्लियर ड्रॉप डालना। इससे रात को सोते टाइम बच्चे का नाक बंद नहीं होगा और इससे बच्चे को नींद भी बहुत अच्छा आता है। अब करते हैं कुछ घरेलू नुस्खे। दोस्तों, रात को सोने से पहले एक गिलास दूध में आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालें। अच्छे से उबलकर हल्का गर्म रहते ही बच्चे को पिलाएं। जरूरत हो तो थोड़ी शहद भी डाल सकते हो। अगर बच्चे को बहुत ज्यादा खांसी हो तो थोड़ी सी अदरक कूटकर एक चम्मच घी में कुड़कुड़े होने तक भून ले। हल्का गर्म रहते ही बच्चे को अदरक चबाकर खाने दे, घी खाने मत देना। इससे बच्चे को खांसी से आराम मिलेगा। अब बात करते हैं बच्चों में क्या-क्या लक्षण दिखे तो डॉक्टर के पास लेके जाना है। बच्चे का सर्दी जुकाम अगर पाँच दिन से ऊपर हो जाए, खांसी के साथ साथ बच्चे को सांस लेने में तकलीफ हो, सीने में दर्द हो, सर में दर्द हो, या फिर बच्चे बार बार उल्टियाँ करे, या अगर बच्चे को 102 से ज्यादा बुखार रहे तो आपको एक बार डॉक्टर दिखा लेना चाहिए। और अगर आपके बेबी तीन महीने से कम उम्र के हैं तो तुरंत आपको डॉक्टर दिखा लेना चाहिए।
तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ इस छोटी सी वीडियो के जरिए मैं आपको कोई जानकारी दे सकी। इस तरीके का और भी वीडियोस देखने के लिए इस वीडियो के नीचे दिए गए लाल रंग का सब्सक्राइब बटन पर प्रेस करिए और बेल आइकन को भी ऑल पर सेट करिए। धन्यवाद।